वंदे मातरम साथियों। आज कई दिनों से जो किसान आंदोलन चल रहा था उस पर कई प्रकार के जो हैं वीडियोज़ और सब देखने का अवसर मिला और लोगों की जो है किसानों के प्रति उदासीनता भी देखने को मिली और कई प्रकार के जो आरोपबाजी भी वहाँ चल रही थी। तो मुझे लगा कि इस विषय पर जो है अपना स्टैंड क्लियर कर देना बेहतर होता है, क्योंकि न्यूट्रल रहने का ना मुझे आदत है ना मेरे स्वभाव में है। यदि कोई चीज़ सही गलत है तो पक्ष तो ज़रूर लेना ही पड़ेगा, क्योंकि गलत यदि है तो तटस्थ रहकर जो है वो काम नहीं बन पाता है। तो मैं बात इस पे नहीं करना चाहूँगा कि जो बिल सरकार लेकर आई है इसमें क्या सही क्या गलत है, क्योंकि महत्व की बात वो नहीं है। महत्व की बात ये है कि क्या जिस प्रकार से सरकारें, ये ये सरकार जो केंद्र सरकार है और राज्य सरकार है, ने जिस प्रकार की एक तानाशाही का एक रवैया अपना लिया है कि वो जो भी नियम होता है उसे लागू करने से पहले रत्ती भर भी नहीं सोचते, तो ये जो नियम लागू करने की इनको जल्दबाजी हो जाती है, ये इस प्रकार से बिना किसी से बात करे न जाने किसके प्रभाव में सरकार जो है हम पर फैसले थोप देती है। तो ये जो निरंकुशता जो इनके अंदर है कि ये निरंकुश तरीके से जिस प्रकार काम कर रहे हैं, इन पर किसी न किसी का तो डंडा होना ही चाहिए। तो मुझे लगता है कि ये किसानों ने यदि आंदोलन किया हुआ है तो कहीं ना कहीं सरकार को उसकी औकात भी दिलाने की ज़रूरत है याद कि ये देश जो है ये उनको चुनकर भेज दिया, इसका मतलब ये नहीं है कि उनको हर आदेश बिना किसी विरोध के जो है उनको थोपने दिया जाएगा भारत की जनता पर। क्योंकि बड़ी बात क्या है कि आज जिस प्रकार से किसी भी प्रकार की, मैं यदि पुरानी बात करूं, किसी भी प्रकार की जो संगठन इस देश में है वो किस प्रकार से सरकारी गुलाम बनकर, वो किस प्रकार से सरकार को जो है हर चीज़ मानने पर या चुप्पी साध कर बैठ जाते हैं और सरकार का एक ही काम है। जिस प्रकार से आज भाजपा की सरकार है और वो ये कह रही है कि जो विपक्षी दल हैं वो जो है उकसाकर किसानों को जो है बहलाकर जो है इतना बड़ा आंदोलन उन्होंने खड़ा कर दिया है, सरकार के विरुद्ध एक षड्यंत्र किया जा रहा है। मैं ये पूछता हूँ कि यदि ये सरकार कांग्रेस की होती तो क्या इस समय ये किसान आंदोलन यदि हो रहा होता तो क्या भाजपा जो है या जो जो भी दल इस समय सरकारों में हैं वो सब के सब जो है इसका विरोध नहीं कर रहे होते या किसानों का साथ नहीं दे रहे होते? ज़रूर दे रहे होते, क्योंकि जिस प्रकार से जब तेल के दाम बढ़ते थे भाजपा की सरकार से पहले, तो भाजपा सरकार जो सिलेंडर, स्मृति ईरानी जो है वो सिलेंडर लेकर प्रदर्शन करते थे, सब करते थे, लेकिन आज देखा मैंने अखबार में कि आज ही पचास रुपये और बढ़ गए हैं। तो बात से सिलेंडर और तेल की कीमतों से कहीं ऊंची है, बात इसकी नहीं है। बात यह है कि ये जिस प्रकार से बात करते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में कोई भी आंदोलन यदि सरकार के विरोध में होता है तो सारी सरकार का एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है कि उस को जो है बदनाम किया जाए या फिर उसको तोड़ दिया जाए या जो उस आंदोलन को जो लोग चला रहे हैं उनको किसी प्रकार से कन्विंस कर लिया जाए, ख़रीद लिया जाए, डरा दिया जाए, धमका दिया जाए, उनके पुराने कोई पाप दिखाकर उनको जो है ब्लैकमेल कर दिया जाए, ये सारी सरकारें करती हैं। और आप अपनी साख बचाने के लिए कि ये सरकार हम तक ना पहुँच जाए, ये लोग जो हैं प्रदर्शन हम तक ना पहुँच जाए या इसका कारण हमें कोई नुकसान ना हो, तो सारी सरकारें वो करती हैं। तो ये जो आ, मीडिया इनके हाथ में है, जो मीडिया के द्वारा जो है जिस प्रकार का एक नेगेटिव माहौल बनाया जा रहा है, जिस प्रकार से आ, किसानों के लिए इनको खालिस्तानी कहकर या पाकिस्तान सपोर्टर कहकर, उसमें मैं ये कहता हूँ कि ज़रूर जब इतनी बड़ी भीड़ होती है, इतना तरह तरह के लोग उसमें आते हैं, जो किसान तरह जगह जगह के आते हैं, तो उसमें कई ऐसी विचारधाराओं के भी लोग आते हैं जो ज़रूरी नहीं कि मूल किसानों के इस आंदोलन से कोई सरोकार रखते हैं, वो अपना ही एजेंडा लेकर चलते हैं। लेकिन मूल में इस आंदोलन के क्या है, वो है सरकार के द्वारा जारी किए गए ये बिल। तो हम लोग बात ये करेंगे कि ये जो सरकार के द्वारा जारी किए गए बिल हैं, इसकी बात यदि किसी को अच्छी नहीं लग रही है तो हो सकता है कि कोई इंटरव्यू पे आकर, जो टीवी पे आकर इस प्रकार के बयानबाजी कर दे जिसको हाईलाइट कर करके उस आंदोलन को बदनाम करने की कोशिश की जाए, और जो हो भी रहा है अभी भी। लेकिन जो मूल में जो किसानों का जो है जो पूरा मुद्दा है, वो मुझे लगता है कई विशेषज्ञों ने बड़े अच्छी अच्छी उस पर बातें बोली हैं। मैं पूर्ण तरह से समर्थन ये करता हूँ कि कई लोगों ने तो यहाँ तक भी कहा कि अंग्रेज़ों की व्यवस्था थी, अंग्रेज़ों की व्यवस्था थी, उस व्यवस्था को ख़त्म करना ज़रूरी है क्योंकि उससे किसानों का भला नहीं हुआ है। मैं कहता हूँ कि यदि अंग्रेज़ों से पहले जो व्यवस्था थी, उसके बाद अंग्रेज़ ये मंडी वगैरह जो ये न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी का जो पूरा मॉडल लेकर आए, वो इतने वर्षों से चल रहा है। ऐसे तो कई सारे मॉडल इस देश में जो हैं जो अंग्रेज़ों के द्वारा लाए गए वो चल रहे हैं। तो यदि बदलने की यदि शुरुआत करनी है तो मैं ये कहता हूँ कि इसमें कानून और कई प्रकार की व्यवस्थाएं बदलने की भी ज़रूरत है, केवल कृषि कानून ही क्यों। पहला तो मुद्दा ये। दूसरा, यदि इसको अंग्रेज़ों के पहले की जो व्यवस्था थी उसके हिसाब से यदि लाना ही है तो उसकी जगह कोई और व्यवस्था लेकर आनी है, तो मैं कहता हूँ कि जो अंग्रेज़ों से पहले की जो व्यवस्था थी वो व्यवस्था लाने का प्रयास किया जाए, और हमें लगता है वो बहुत संभव नहीं है। तो यदि कोई ख़राब व्यवस्था अंग्रेज़ लेकर आए थे तो उससे भी ख़राब व्यवस्था आप लेकर नहीं आ सकते, उससे बेहतर कुछ लाना पड़ेगा। और जहाँ तक हमने इस कृषि बिल को जो पढ़ा है उसमें ऐसा कुछ नहीं है। ये केवल और केवल थोड़े दिन का दिलासा देकर के आपको बहुत प्रॉफिट होने वाला है, मुनाफा होने वाला है, ये सब बाद में बहुत अच्छा हो जाएगा। ये सब क्या करेंगे, ये अपनी सरकारी कार्यकाल पूरा कर लेंगे, कुछ इसमें से अपनी आयु पूरी करके चले जाएंगे, और खामियाजा कौन भुगतेगा? हमारे आने वाली पीढ़ियाँ और हमारे आने वाली पीढ़ियों के किसान और वर्तमान के जो किसान हैं वो। क्योंकि ये जो नीतियाँ बनाकर चले जाएंगे, इसका बहुत बेहतरीन मैं उदाहरण दे रहा हूँ, जो नीतियाँ बनाकर ही चले जाएंगे उसका खामियाजा ये लोग नहीं भुगतते। इनकी तो जो पीढ़ियाँ हैं वो राजनीति में आकर अपना पैसा वैसा खूब अच्छा बनाकर अपनी जो है रुतबा बनाकर वो अपने जीवन गुजार देते हैं हमारे ऊपर जो है थोप कर, लेकिन भुगतते हम लोग हैं। जिसका बहुत अच्छा उदाहरण है W T O, World Trade Organization जो है, उन्नीस दो, उन्नीस सौ पचानवे में से वो लागू हुआ, जब वो सिग्नेचर हुआ तो 10 साल की तैयारी का समय मिला। इस बात को ध्यान से आप सुनिएगा जो मैं बताना चाह रहा हूँ कि किस प्रकार से इनके फैसलों का हमारे ऊपर प्रभाव पड़ता है। तो इन लोगों ने उन्नीस में जो साइन कर दिया डब्ल्यूटीओ एग्रीमेंट, जिसको 2005 जनवरी 2005 से लागू होना था। अब ये जब लागू होना था तो 10 साल की तैयारी का समय मिला हमारे भारत सरकार को, देश को, कि 10 साल इस डब्ल्यूटीओ को लागू जब 2005 में होगा, उन्नीस सौ पचानवे से 2005 के बीच में जो 10 साल का समय है, उस 10 वर्ष, वर्ष के समय में जो है डब्ल्यूटीओ को लागू करने की तैयारी की जाए। राजीव भाई का इस पर बहुत सुंदर व्याख्यान है, आप सुन सकते हैं राजीव दीक्षित जी का। आ, उस विषय में मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन आप सोचिए जो राजीव भाई ने बताया तो उसके बाद हमें इस पर मैंने और जो विश्लेषण किया तो ये पता चला कि उन्नीस सौ पचानवे में नरसिम्हा राव की सरकार थी। उन्नीस सौ पचानवे के बाद फिर अटल बिहारी मतलब भाजपा की सरकार आई, उससे पहले कांग्रेस की सरकार थी, भाजपा की सरकार आई, वो भी कई बार गिरी गिरी बनी गिरी बनी ऐसा चला। उसके बाद जो है ये 2004 में मनमोहन सिंह की सरकार आई, कांग्रेस की सरकार आई, और 2004 में आने के बाद 2005 में ये हमारा डब्ल्यूटीओ जो है भारत देश में लागू हो गया। और उसके बाद से किसानों के ऊपर बहुत सारे जो है प्रतिबंध, उनकी सब्सिडीज़ हटाना और धीरे धीरे जो है काफ़ी सारे प्रतिबंध हम पे लगे, उसमें किसानों पे भी और अदरवाइज़ कई एरियाज़ की बात मैं बात कर रहा हूँ। अब हुआ क्या कि उस डब्ल्यूटीओ एग्रीमेंट की वजह से यदि किसानों का भला होना होता तो वो अभी तक होना शुरू हो चुका होता, क्योंकि लगभग पंद्रह वर्ष हो गए, तो किसानों को भला दिखना कहीं तो शुरू हुआ होता। तो अगर यदि डब्ल्यूटीओ को लागू करने के बाद से किसानों को भला हुआ तो फिर अब ये कृषि बिल बदलने की ज़रूरत क्या है? तो इसका अर्थ ये हुआ कि डब्ल्यूटीओ एग्रीमेंट के बाद किसानों की उन्नति नहीं हुई। दूसरा, यदि 10 साल की तैयारी का समय मिला और ये कोई एक एक पार्टी की जो गवर्नमेंट है उसकी जिम्मेदारी नहीं थी, यदि आप देखा जाए तो कांग्रेस की सरकार, फिर भाजपा की पाँच साल की पूरी सरकार गई, फिर जो है मनमोहन सिंह की सरकार आई, तो ये जो पूरा जो तैयारी का समय था, दस वर्ष का जो समय था, वो तैयारी जो है लगातार चलती रही। उस तैयारी का क्या अर्थ था? तैयारी का अर्थ का ये था कि 2005 में जब ये लागू होगा तो इसके जो गलत जो प्रभाव है उनके कारण जो लोग प्रभावित होंगे, चाहे वो किसान हों, उनके संगठन हों या यूनियंस हों या और भी जितने भी क्षेत्रों पे ये लागू होना था, वो लोगों के अंदर विरोध या वो लोग विरोध करने के लिए ना खड़े हों, इसके लिए जो है तैयारी कर रही थी। इसके लिए तैयारी करनी थी तो उसके लिए इन संगठनों को या तो कमज़ोर किया गया या इनकी लीडरशिप में ऐसे लोग बिठा दिए गए जो कोई निर्णायक फैसले ना ले पाएँ, या इन जो संगठनों को जो है वो तोड़ दिया गया या ख़त्म कर दिया गया, या इनमें ऐसे पूरे के पूरे बना दिए गए संगठन जिनकी कोई बहुत पावर नहीं रही, जिनके अंदर आपसी फूट हुई। तो ये दस वर्ष में इस प्रकार की जो है फूट डालो राज करो वाला शासन की तैयारी हुई कि 2005 में कोई गतिरोध उत्पन्न ना हो, इसकी तैयारी भी करनी थी। ये उन तैयारियों का एक हिस्सा था। तो यदि इस भारत सरकार सरकार जो है किसी एक पार्टी के कारण ही डब्ल्यूटीओ इस देश में लागू हुआ या सरकार की जो किसानों के हालत सुधारने की यदि बात है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये भारत में अलग अलग इस दौरान 10 वर्ष के दौरान अलग अलग सरकारें आई अलग अलग पार्टी की सरकारें आई, लेकिन ये जो तैयारी थी 2005 में डब्ल्यूटीओ को लागू करने की, ये ये बिना किसी रुकावट के चलती रही। इसका मतलब क्या है कि ये डब्ल्यू आप सरकारें कोई भी आएँगी, लेकिन डब्ल्यूटीओ लागू करने की तैयारी जो है वो हर सरकार को जैसे ही उनको एक तरह से निर्देश मिल रहे हो कहीं से, वो करना ही पड़ेगा। तो ये इसका बहुत बड़ा उदाहरण है कि जिस प्रकार से आज जो उन्नीस सौ चौरानवे में जिन लोगों ने साइन किया होगा, आज उनमें से ज़्यादातर की या तो मृत्यु हो गई है या फिर वो पावर में नहीं है, या कई कारणों से वो खबरों में भी नहीं है, ना हमें दिखाई देते हैं। लेकिन उन लोगों के जो पुश्ते हैं, उनकी पीढ़ियाँ हैं, आगे उनके बच्चे हैं या वो खुद जो हैं, आज भी उसी तरह से अपना जीवन जो है हमारे करदाताओं के पैसे पे वो जीवन आनंद से बिता रहे हैं। तो उन्नीस सौ चौरानवे में जो लोगों ने विरोध किया होगा, जिनको चुप बिठा दिया होगा कि ये क्यों गैट एग्रीमेंट साइन हो रहा है, क्यों डब्ल्यूटीओ एग्रीमेंट साइन हो रहा है, वो सारे के सारे को जो क्या किया गया, उल्टा 10 साल की तैयारियों में हमारे पाठ्यक्रमों में डब्ल्यूटीओ एग्रीमेंट डालकर जो जो मैनेजमेंट की पढ़ाई करते हैं, फाइनेंस की पढ़ाई करते हैं, इन सबको जो है डब्ल्यूटीओ के फ़ायदे बताने शुरू कर दिए गए, बाकायदा कोर्स में डलवाकर, सिलेबस में डलवाकर। तो ये पूरी की पूरी तैयारी की गई। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आज यदि ये जिस तरह से किसानों का ये जो जो बिल ये कह रहे हैं कि बहुत अच्छा है किसानों के लिए बिल, आज ये साइन करते हैं, मैं कहता हूँ आज से 10 साल बाद, 15 साल बाद, 20 साल बाद, 25 साल बाद क्या इस एग्रीमेंट का वो प्रभाव देखने को मिलेगा जो हम उम्मीद कर रहे थे कि डब्ल्यूटीओ से भी मिलेगा? नहीं मिल सकता। यदि आपने एक किताब जो हमने रियल पेप्सी स्टोरी जो है वो पीडीएफ यदि बोलेंगे तो मैं शेयर कर दूंगा उसका link, the real Pepsi story यदि देखेंगे तो उसमें भी इसी प्रकार का धोखा भारत के साथ हुआ कि जब मोरारजी सरकार ने जो है इन पेप्सी कोका कोला को देश से बाहर निकाल दिया था, तो ये उन्नीस सौ अस्सी नब्बे के करीब जो है इन्होंने बहुत लॉबिंग करके, रिश्वत खिला के, पैसे खिला के, उसकी पूरी कहानी है, बड़ा विस्फोटक सामग्री है वो। उस पूरी सामग्री में आप देखेंगे कि आपको कि पेप्सी जो ने एग्रीमेंट एमओयू साइन किया था सरकार के साथ कि हम जब आएंगे इस देश में तो हम लोग जो है पंजाब हरियाणा के जो किसान हैं उनको आलू और टमाटर जो ये चिप्स बनाते हैं आलू की उसके, और जो टमाटर से केचप वगैरह और भी कई प्रोडक्ट इनको बनाने होते हैं, उसकी खेती के लिए हम बहुत ज़्यादा उनको जो है ऊपर उठा देंगे, उसकी इतनी खेती उनको करवाएंगे। लेकिन उन्होंने सबसे एंड में जो है सॉफ्ट ड्रिंक बनाने का जो मुद्दा सबसे एंड में पॉइंट्स में सबसे नीचे लिखा हुआ था कि हमारे लिए वो बहुत महत्व की चीज़ें नहीं है। वास्तव में महत्व करना वही था, इनको करना इनको सॉफ्ट ड्रिंक बेचनी थी, लेकिन इन्होंने बेवकूफ़ बनाकर एमओयू ऐसा बनाया जिसमें जो है सबसे टॉप पे कि किसानों की पैदावार बढ़ाई जाएगी, आलू ये होगा वो होगा। आज क्या हो रहा है कि ये सरकार जो है ये आज अगर एक अभी थोड़ी देर पहले केस आया था कि इनका कोई पेटेंट किया हुआ आलू ना किसानों ने उगा लिया था, तो इन्होंने केस कर दिया उनके ऊपर पेप्सी कंपनी ने। तो ये इस प्रकार की आज जो है 20-25 साल बाद जो है ऐसी स्थिति आ गई है कि इनकी मोनोपोली है कि हम इस प्रकार का आलू हम उगा सकते हैं या हम रेट तय कर सकते हैं। तो जब ये बड़े-बड़े औद्योगिक घरानों के पास ही सारी की सारी खेती चली जाएगी, इसका इंडस्ट्रियलाइजेशन हो जाएगा, तो तब आप देखिएगा कि मनमाने ढंग से आज से 20-25 साल बाद जो हमें इसका असली प्रभाव देखने को मिलेगा। तो अभी तो चाहे एक सरकारों की एक टेक्निक होती है कि उसे बोलते हैं डिनाइबिलिटी, कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, आप चिंता मत करिए, सब सब नॉर्मल होगा, सब बढ़िया होगा। तो ये जो पूरा प्रोपेगेंडा होता है जिसमें ये सरकारें, मैं कहता हूँ कि अभी भी मैं एक बड़ी ख़राब बात ये बोलने वाला हूँ कि जो ये बिल है ये कितना ही आंदोलन कर ले, किसी तरह भी इसको कुचलना पड़ेगा, सरकार कुचलेगी इसको, चाहे उसके लिए इनको मीडिया को कंट्रोल कर कर किसी प्रकार का, मैं ये बोलता हूँ नरसंहार तक भी यदि करना पड़ जाए मजबूरी में, अगर ये नहीं टूटता दिखा इनको, इनको सरकार पे खतरा नज़र आया, तो हो सकता है कोई बड़ा नरसंहार कर कर या कोई बहुत ही गिरी हुई जो कुछ हरकत करके या हमारा ध्यान किसी और विषय पे बटाकर इस इस आंदोलन को चलने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि ये सरकार के हाथ में नहीं है कि इस बिल को वापस लिया जाए, क्योंकि इसमें जो ताकतें लगी हुई हैं वो कहीं बहुत ज़्यादा ताकतवर ऐसी ताकतें हैं जिसके सामने ये जो डरपोक सरकारें हैं हमारी, खासकर केंद्रीय सरकार जो इस समय है, अब वो भाजपा सरकार है, मोदी की सरकार है, तो हमारी गलती नहीं है, लेकिन नीति का विरोध तो करना पड़ेगा, क्योंकि ये आगे आने वाले जो हमारे जनरेशन है, जो किसान खेती करने वाले हैं, उन सब के ऊपर बहुत गहरा और भयानक प्रभाव डालने वाला है। क्योंकि एक गलत व्यवस्था चल रही थी, एक छत पे से जो लीकेज हो रहा था, एक छत थी टूटी फूटी, उस छत को रिपेयर करने के बजाय उस छत को हटाने का ही जो प्रयास किया जा रहा है। अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो हमने शेयर किया था कि झारखंड में जो है एक जगह है जहाँ पर अडानी ने जो है एक पावर प्लांट को, कोल पावर प्लांट जो है hydro thermo thermo electric electricity जो है थर्मल इलेक्ट्रिसिटी पावर ग्रिड जो है बनाने का वो प्रयास कर रहे हैं, और जिसमें बांग्लादेश में बिजली बेची जाएगी, लेकिन वहाँ की पूरी जो इकोसिस्टम है, पूरा जो वातावरण है, ज़मीन है, वो सब ज़बरदस्ती पुलिस के दम पर, डंडे के दम पे हथियाकर आज जो है बांग्लादेश को बिजली बेचने के लिए हमारे देश के क्षेत्र को बर्बाद कर दिया गया है। तो क्या गारंटी है कि आगे चलकर जब इन कृषि जो है इस प्रकार से हो जाएगी कि एक सरकारी मंडी के सामने एक प्राइवेट मंडी खड़ी हो। मैं कहता हूँ कि आप मंडी बंद मत करिए, एक सरकारी मंडी के सामने प्राइवेट मंडी यदि खड़ी हुई है तो वो धीरे धीरे वो कम रेट पर थोड़ा सा सौ रुपये एमएसपी से या जो भी आ, सरकारी मंडी रेट दे रही है उसे सौ रुपये ज़्यादा किसान को देकर धीरे धीरे अपनी तरफ लेकर आ जाएगी। तो जो हाल तो जो हाल आज कई और क्षेत्रों में हो गया है, वही हाल वहाँ हो जाएगा कि धीरे धीरे सरकारी मंडी पे जब कोई खरीद नहीं करेगा तो उनको बंद करना पड़ेगा। फिर उसके बाद मोनोपोली हो जाएगी कि जो ये प्राइवेट मंडियाँ हैं जो बड़े बड़े घरानों के पास होंगी, जो ये पता नहीं कितने कई सौ एकड़ में फैली होंगी, इनके कोल्ड स्टोरेज होंगे, ये फिर अपने मनमाने दाम पे जो पहले सौ रुपये दो सौ रुपये ज़्यादा देकर ये उन किसानों को अपनी तरफ लेकर आए थे, तो फिर ये जो सरकार जो रेट दे देती उससे भी कम रेट पर जो है ये मजबूर कर देंगे इनको। क्योंकि एक केस ऐसा आया था जिसमें आ, किसान को जो है ये नहीं मिला कि उसने कोई आलू का मिनिमम सपोर्ट मूल्य जो था, एमएसपी जो था वो लगभग आठ रुपये था, लेकिन एग्रीमेंट जो किया हुआ था, क्योंकि एग्रीमेंट कराएँगे हर किसी से कि एग्रीमेंट के हिसाब से चला जाएगा, तो एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ था कि भाई आपसे जो है हम आलू छः रुपये के रेट पे ख़रीदेंगे, लेकिन एमएसपी उस साल जो है वो आठ रुपये का हो गया। तो आठ रुपये का हुआ तो किसानों ने कहा कि भाई एमएसपी आठ रुपये का तो आप हमसे छः रुपये पे क्यों खरीद रहे हैं? तो उन्होंने बोला जी एग्रीमेंट है, देख लो, आपको अगर देना है तो देखो, मर्जी है आपकी। तो किसान बेचारे मजबूरी में छः रुपये में बेचने को उनको तैयार हो गए। अगले वर्ष किस्मत ने पलटी ली और हुआ क्या कि चार रुपये एमएसपी हो गया। तो अब जो है जो है किसानों ने कहा कि अब बताओ, अब चार रुपये एमएसपी हो गया, अब तो तुम्हें अच्छा तो हमें तो दो रुपये का फ़ायदा है। तो तब उन कंपनी ने क्या चालाकी की कि उनके प्रोडक्ट में, उनके आलू में जो भी फसल थी, वो आलू में जो है वो कमी निकालती, नहीं आलू तो छोटा है, इसमें दाग लगा हुआ है, इसकी क्वालिटी ठीक नहीं है, तो ऐसा करो बेचना तो बेचो, नहीं तो कहीं और जाओ। और तो एग्रीमेंट वो भी लिखा हुआ था। अब ये अंग्रेजी में जो इतनी भारी भरकम भाषा में क्या हर किसान उसको पढ़ पाएगा? नहीं पढ़ पाएगा। तो मैं ये कहता हूँ कि जिस प्रकार से डब्ल्यू टी ओ एग्रीमेंट भारत ने साइन किया और उसके पीछे पीछे कई देशों ने ये सोचकर साइन कर दिया कि भारत ने कुछ सोचकर साइन किया होगा, ठीक वैसे ही कोई एक बड़ा किसान, कुछ बड़ा किसान इस एग्रीमेंट को साइन कर देगा तो उसकी देखो देख बाकी सब किसान भी साइन कर देंगे, वो पढ़ेंगे नहीं एग्रीमेंट। लेकिन एग्रीमेंट्स के अंदर ऐसी ऐसी शर्तें होती है कि किसान बिक जाएगा, बंधुआ मजदूर बनकर रह जाएगा। तो हम ये कहना चाहते हैं कि इस देश में आप अंग्रेज़ों से पहले की जो व्यवस्था को यदि ख़त्म करना चाह, अंग्रेज़ों के ने जो व्यवस्था स्थापित की तो ख़त्म करना चाहते हैं तो केवल किसान की ही स्थिति क्यों, आप कानून भी बदलो। कई जो हमारे आईपीसी है, सीआरपीसी है, वो सब जो कानून है उनको भी बदला जाए। तो ये जो सरकार जिस प्रकार से कर रही है, किसी ना किसी का डर तो होना चाहिए। आज यदि किसान उठा है इस विषय पर, जिस प्रकार वैक्सीनेशन के ऊपर ये ज़बरदस्ती की गई है, ऐसा कोई जन आंदोलन नहीं खड़ा हुआ है, लेकिन किसी विषय पर तो कोई ऐसा इस देश में समूह है, किसानों का एक ऐसा बल है कि जो बदनामी ये लोग कर रहे हैं, मीडिया इनके हाथ में, ये सब मीडिया के थ्रू जो है प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, लेकिन मूल में क्या है कि किसान किसी अपना स्वाभिमानी है कि वो बैठकर इनकी मीटिंग्स में जाएगा तो खाना भी इनका नहीं खा रहा वो। ये परेशानी है सरकार को कि ये अपना खाना खाने लायक कैसे हैं, ये किसान अपना भोजन बनाकर खुद करने के लिए हमारे ऊपर कैसे निर्भर निर्भर नहीं है ये लोग। क्योंकि जिस प्रकार से आगे चल के इलेक्ट्रिसिटी को भी में जो सब्सिडी देने को भी मना कर दिया जाएगा, धीरे धीरे उसकी भी प्लानिंग हो रही है, तो ये किसान जाएगा कहाँ? तो ये चाहते हैं कि पूरे बड़े बड़े घरानों के हाथों में ये खेती दे दी जाए। और मुझे लगता है कि बहुत दुर्भाग्य की बात है कि हमारे देश में कि हम लोग जो हैं ये सरकारी भक्ति में आकर, क्योंकि डेमोक्रेसी तो पहले ही ख़त्म हो गई है, क्योंकि आप यदि ये देखेंगे कि डेमोक्रेसी तब होती है जब आप, जैसे मान लीजिए 2019 में हमने चुन भाजपा को वोट दिया, तो हमने पहले ही 2019 में ये निर्धारित किया हुआ है कि हम 2024 में भाजपा को ही वोट देंगे, भले ही वो कैसे भी काम करे। ये है डेमोक्रेसी की मृत्यु। डेमोक्रेसी तब जीवित रहेगी जब हम पाँच साल देखें कि किसने काम किया, क्या काम किया, उसके ऊपर हम पूरा विश्लेषण करें, तब कहीं जाके हम ये निर्णय लें कि हमारी जो सरकारों ने काम किया है उसके बलबूते पर हम जो है निर्धारित करें कि हम किसको वोट देंगे। लेकिन हम लोग पहले से निर्धारित कर लेते हैं कि किसको वोट देना है। बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि ये आपके जो बातें हैं वीरेंद्र भाई, ये ये भाजपा सरकार जो हिंदुत्व के ऊपर चलती है। मैं कहता हूँ हिंदुत्व जो है ये नहीं कहता है कि आप लोग किसी के शरीर पर अधिकार करके उसके शरीर में ऐसी चीज़ें डाल दो जो उसके धर्म को भ्रष्ट करें। तो ऐसा ऐसा हिंदुत्व, बीमार लोग इस देश में जो है, क्या वो राम मंदिर में बीमार लोग जाएँगे? राम मंदिर आपने बना दिया, सब कर दिया, बहुत अच्छी बात है, हम भी समर्थन करते हैं, तीन सौ सत्तर धारा हटा दिया। लेकिन जिस प्रकार से हर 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 आपका फैसला निरंकुश तरीके से बिना रोक टोक के मान लिया जाए, ये आदत आपको पड़ गई है, तो ये तो नहीं होने देंगे। तो इसके लिए आप जितना बदनाम कर सकते हो इस, इसको करो, लेकिन अंत में जीत तो सत्य की होनी है। आप लोग अपने जो कार्यकाल पूरा करके चले जाएँगे, भुगतना हमको लोग, लोगों को पड़ेगा। क्योंकि मैं आज आपको ये बात बता दूँ कि यदि आपको लगता है कि इस सरकार में या ये जितनी भी सरकारें आई हैं आज तक, उन सरकारों ने जो है हमारा बहुत विकास किया है, तो मैं आज आपको बता दूँ कि सारा कर्जे के पैसे से हो रहा है। यदि आप देखेंगे तो ये, ये हमारी जो मोदी सरकार है, इसके समय में तो इतना कर्जा लिया गया है कि आज कोरोना के कारण भारत की अर्थव्यवस्था जो है वो बिल्कुल ऐसी पटरी से उतरने के कगार पे आ गई, लेकिन इनके बड़े-बड़े प्रोजेक्ट, राजमार्ग के प्रोजेक्ट बंद नहीं हो रहे हैं। वो हज़ारों करोड़ उसमें लग रहा है, सब कुछ हो रहा है। कहाँ से आ रहा है पैसा? कर्जे का आ रहा है। कर्जे का आ रहा है तो किसका पैसा है वो? कौन चुकाएगा उसको? इनका अपनी जेब का तो पैसा है नहीं। इनके लिए तो जहाज़ भी 2011-12 में कांग्रेस सरकार ने जहाज़ अप्रूव करे, अब जो है भाजपा के टाइम पे वो जहाज़ इनके आ गए हैं। अब जो है इन्होंने नई संसद बनाने के लिए हज़ार करोड़ खर्च कर रहे हैं। तो ये सब पैसा आ कहाँ से? यदि भारत देश की, मतलब यदि एक राजा अगर इनको ये अपने आप को मानते हैं, बोलते तो प्रधान सेवक हैं, ठीक है, राजा अपने आप को मानते हैं, तो आज भारत में यदि किसी प्रकार के आर्थिक संकट आया हुआ है तो इनको अपने खर्चों पे लगाम देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए ये, लेकिन नहीं दे रहे। इनको जो जो विकास के नाम पर ये हज़ारों करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, वो प्रोजेक्ट जो है वो ज़रूरी भी है देश के लिए, अगर इनको लगता है, हमें लगता है कि वो तो विनाश हो रहा है एक तरह से, लेकिन जिस प्रकार से प्रोजेक्ट अभी भी अविरल चल रहे हैं, जब देश आर्थिक संकट से गुजरा तो इसका मतलब यह है इनको पैसे की कमी नहीं है, क्योंकि पैसा जो है जो कर्जे पे लाए जा रहे हैं, लाए जा रहे हैं और देश के, देश को ये चलने विकास की गति दिखा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि जो उस कर्जे को चुकाने के लिए हमें नहीं पता हमारे देश के आने वाली पीढ़ियों को क्या समझौता करना पड़ेगा।
मुझे, मैं शायद वो सोच भी नहीं सकता कि किस रूप में वो समझौता सामने आएगा। तो मैं तो ऐसे समझौतों में अपने देश के आने वाली पीढ़ी को फंसाने के लिए जिम्मेदार नहीं कहलाना चाहता। तो इसीलिए सरकार की गलत नीति, चाहे किसी भी सरकार किसी भी पार्टी की हो, उसको तो हम सपोर्ट नहीं करने वाले, भले वो चुनाव में हो या वैसे भी नीतियों का विरोध हम करते रहेंगे। ठीक ऐसे ही ये जो सरकार के इस बिल का विरोध हो रहा है, किसान बिल का, इसका भी विरोध हम करेंगे। और मैं कहता हूँ किसानों की ताकत, मैं आप सब किसान भाइयों से सब ये से ये निवेदन करना चाहूँगा कि डटे रहिए, अपने मूल विषय पे डटे रहिए। ये जितना भी बदनाम करने की कोशिश करेंगे, जो आपके आंदोलन में घुसकर लोग बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको भी ठिकाने साइड में लगाइए, उनको भी उस आंदोलन से साइड में हटाइए, लेकिन उद्देश्य जो मूल आप लेकर चले हैं उस उद्देश्य पर कायम रहिए। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आपका ये आंदोलन सफल हो और राजीव भाई का जो सपना था जिसमें किसानों का हालत जो सुधरे, तो इसके ऊपर हम काम ज़रूर करना चाहेंगे कि कोई बेहतर व्यवस्था लाने का कोई भी सरकार जो है प्रयास करे तो ज़रूर माना जाएगा, लेकिन इस प्रकार से तानाशाही नहीं चलेगी कि जो आपने बिना किसान संगठनों से बात करे कुछ भी पारित कर दिया तो वो मान लिया जाएगा, वो भी इतनी जल्दबाजी में जब कोरोना का लॉकडाउन लगा हुआ था कि कोई विरोध ना कर पाए। तो आज कोरोना से बड़ा मुद्दा जो है हमारे आने वाली पीढ़ियों को लेकर ये किसान बैठे हुए हैं, जिसके लिए मैं उनको शत शत नमन करता हूँ। जय जवान, जय किसान, वंदे मातरम।